नमस्कार, Raaznama TV पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
फिल्म मेकर बोनी कपूर ने अब तक अपनी वाइफ और एक्ट्रेस श्रीदेवी के निधन पर चुप्पी बनाए रखी थी। अब हाल ही में दिए एक इंटरव्यू में उन्होंने इस बारे में खुलकर बात की। उन्होंने बताया कि श्रीदेवी अक्सर नमक के बिना बहुत स्ट्रिक्ट डाइट ले लेती थी, जिससे ब्लैकआउट हो जाता था। उन्होंने एक इंसिडेंट भी शेयर किया जिसमें एक्टर नागा अर्जुन ने एक्ट्रेस के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हुए बताया था कि बेहोशी के कारण श्रीदेवी का एक दांत भी टूट गया था। एक इंटरव्यू में बोनी ने कहा कि यह नेचुरल डेथ नहीं बल्कि एक्सीडेंटल डेथ थी। मैंने इसके बारे में ना बोलने का फैसला किया था क्योंकि जब मुझसे जांच और पूछताछ की जा रही थी तब मैंने लगभग 24 या 48 घंटे तक इसके बारे में बात की थी। बोनी ने आगे बताया, दरअसल अधिकारियों ने हमसे कहा था कि उन्हें इतनी पूछताछ इसलिए करनी पड़ी क्योंकि इंडिया मीडिया का बहुत प्रेशर था और अंत में उन्हें पता चला कि इसमें कोई झूठ नहीं था। इस दौरान मैं सभी तरह के टेस्ट से गुजरा जिसमें लाई डिटेक्टर टेस्ट तक शामिल था और फिर निश्चित रूप से जो रिपोर्ट आई उसमें स्पष्ट रूप से कहा गया था कि ये एक्सीडेंटल था। इंटरव्यू में बोनी ने बताया कि अपने निधन के वक्त श्रीदेवी डाइट पर थी। वे बोले, श्रीदेवी अक्सर भूखी रहती थी, वह अच्छी दिखना चाहती थी, तो वह सुनिश्चित करना चाहती थी कि वह अच्छी स्थिति में रहे ताकि स्क्रीन पर अच्छी दिखे। जब से हमारी शादी हुई थी तब से मुझे कुछ मौक़ों पर उन्हें ब्लैकआउट की समस्या दिखी थी और डॉक्टर कहते रहते थे कि उससे तो लो बीपी की समस्या है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama TV के साथ। धन्यवाद।